नमस्कार चेम्डी नियूज मैं आपका स्वागत है मैं हूना अंदिनी लाक्षकार खबरों के और बढ़ेंगे उससे पहले नजर इस वक्त की सुर्ख्यों पर आदंकी बुरहान की बरसी पर कश्मीर बद पूरी खाटी में रोकी गई अमरनाथ यात्रा खाटी में किये गए सुरक्षा के कड़े इंतिस्दा मंगलवार को यात्रा हो सकती है शुरू आगरवास हासे में सीम योगी ने दिये जाज के आदेश ट्रांस्पोर्ट कमिशनर मंडल कमिशनर और आईजी मामले की करेंगे जाज चाज 24 खंडे में सीम अमामी रिपोर्ट कानपुर में मुलिस और बदमाशों के बीच मुट्भेड मुट्भेड में बच्चीज हाजार के नामी बदमाश रवी कुमार के पैर में लगी गोली घाटमपुर कर रहने वाला है आरूपी और अब खबरे विस्तार से आतंकी बुर्हानवानी की बरसी को लेकर अलगाव वादियों ने कश्मीर में बंद बुलाया है और इसके मदे नजर पूरी खाटी में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए है इस बीच एतियात के तौर पर अमरनाथ यात्रा को रोग दिय एक जुलाई से शुरू हुई इस यात्रा को आज पहली पार इस्तगित किया क्या है इस कारण यात्री रिवास में 4000 से ज्यादा श्रद धालू डेरा डाले हुए है पिछले साल भी बुर्हानवानी की बरसी पर यात्रा को इस्तगित किया क्या था लगनाव से दिली जा रही रोडवेज बस आगरा एकस्प्रेस वेपर जर्ना नाले की खाई में गिर गई इस थाथ से में 39 यात्रीयों की मौत हो गई और 18 लोग खायल हो गई बस में तकरीवन 50 लोग सवार थे घायल यात्रीयों को अस्पताल में भरती कराया गया है हासे के बाद भी अमोदी ने ट्वीट कर गहरा दुख चताया है यूपी सरकार ने मृतिकों के परिवार को 55 लाक रुपे के मौफ़े का एलान किया है यूपी पुलिस के मुताबिक बस का नंबर यूपी डबल त्री एटी फाइवे डबल सेवन है बस इटावा से दिली जा रही थी रक्षा मंत्री राजना सेंग ने आगरा में यमना एक्स्प्रेस वेपर सडगतुर घटना का संग्यान लेते हुए जिला मजिस्ट्रेट से बात की और घटना की जानकारी देते हुए बताया कि बस स्पीड में होगी और ड्राइवर के नीद में होनी की वज़ह से यहाथसा हुआ हाथस सुबा करीब साड़े चार बजे हुआ वहीं सपा प्रमो का खलेश यादव ने घटना पर दुख चताते हुए म्रतिकों को 50-50 लाक वगायलों को 10-10 लाक के मुआफ़े की के साथ सक्षम एजनसी से जाच कराने की मांग की हामीर पुर्जेले प्रिशास्तन ने अचानक चाप पिमारी की और इस चाप पिमारी से हड़कम्प मच गया डियम ने चाप पिमारी सुरक्षा के तहत की और इस मामले में डियम ने बताया कि समय समय पर ये चाप पिमारी सुरक्षा के चलती की जाएगी जिसकी वचह से अधिकारी लाव लशकर के साथ ये च्छा पिमारी कर रहे हैं जिसकी वेनीव लाव लवगने लाव मेंशन के साथ। हमीरपूर कलेक्टरेट की गोल चब उत्रे पर एक गरीब मजदूर अपने छे बच्चों की साथ पिछले पाच दिनों से धरने पर बैठा है मामला कुरारा ब्लॉक के जलोखर गाउं का है जहांके रहने वाले इस मजदूर की छोपड़ी आंधी में उड़ गई जिसके चलते मजदूर ने ग्राम पंचायत अधिकारी को प्रधान मंत्री आवास के लिए प्रातना पत्र भी दिया लेकिन पीडित का आरोप है कि ग्राम पंचायत अधिकारी बीडियो वा एस्टियो उसकी सुनवाई नहीं कर रहे है इसके साथ ही पेड़ित का आरोप है कि अधिकारी उससे 20,000 रुपे की मांग कर रहे हैं जिसको न देपाने की वज़ा से उससे अप्रात्र घोशित किया क्या है जबकि हमीर पुर्जलादिकारी ने इस मामले पर स्पष्ट किया कि जाच की जा चुकी है और जाच के मताविक मस्दूर अपात रहे यादया सुरक्षा को लेकर पूरे प्रदेश में अभ्यान चलाया जा रहा है जिसमें कानपूर वर्षासन भी पूरी तरह से सकरी है बीते तिनों से लधिकारी ने अधिकारियों को no helmet no petrol अभियान का नागरिकों से सक्ती से पालन कराने के लिए निर्तेश दिये जिस पर GMD News के reality check में भी no helmet no petrol का सक्ती से पालन होता नजर आया लेकिन ये भी सामने आया कि कुछ लोग हेलमेट को सिर्फ पेट्रोल लेने के लिए ही इस्तवाल कर रहे हैं और इतना ही नहीं ये लोग दूसरों से हेलमेट लेकर पेट्रोल भरबाते और फिर वापस करते भी देखें ऐसे भी जेमडी नियूज आप सभी जिमेदार नागरिकों से गोजारिश करता है कि हेलमेट को मजबूरी ना समझ कर जरूरी समझें और कानपुर प्रशासन के इस मोहिम में जेमडी नियूज प्रशासन के साथ है प्रशासन द्वारा यातया सुरक्षा के लिए चलाई जा रही ये मोहिम आपकी सुरक्षा के लिए ही है आप यातया सुरक्षा के लिए प्रशासन प्रशासन के लिए पूरी तरीके कानपूर में देखने के लिए आप जैसा की देख सकते हैं प्रिट्रोल पंप में किस तरीके से लोग जो हैं, वो हिलमिट लगा कर के लोगों को प्रिट्रोल दिया जा रहा है, आपको 270 चार्ज जुलाई को किरिंग में भी तैबिदेव और्दिकारियों को दिसा निर्देश दिये गए थे कि अगर हेलमेट नहीं होगा तो उन्हें पेट्रोल नहीं दिया जाएगा जिसका पालन जो है सभी पेट्रोल पंपों में इस समय भखूबी किया जा रहा है लेकिन आपको मैं यहां पर और अगत कराना चाहूंगा कि यहा आपको मैं बताना चाहूंगा का अगर यहां चला रहा है तो आपके सुरच्छा के लिए चला रहा है ना कि आपके मजबूरी के लिए ऐसे में जीम्दी नूज भी आपसे यही अपील करेगा कि जो हिलमेट है वो आपके सुरच्छा के लिए ना कि आपके मजबूरी के लि जसे घर्मामिने लिड़ादा झाल, प्लेगा झाल, लिघसे कना फिर एमाद के भादा है. कानपुर की पनकी था ना पुलिस और एक बदमाश में देर रात वहां चेकिंग के दोरा नामना सामना हो गया पुलिस को देखकर बदमाश ने फायर कर दिया जिसके बाद जबावी फायरिंग में पुलिस की गोली से बदमाश खायल हो गया और पुलिस की गिरफ्त में आ गया पुलिस ने बताया कि पकड़ा गया बदमाश घाटमपूर का रहने वाला 25 हजार का इनामिया रवी कुमार कोरी है उस पर कई थानों में मुकद में तर्स है आज रात्री में ठाना ध्यच पनकी के द्वारा जब अपरादियों के संबंद में गस्त की जा रही थी उसी समद प्रभारी सरवलांज सेल और MIG चौकी भी MIG चौकी के पास आ गए और वो लोग खड़े होकर आपस में वार्ता कर रहे थे तभी पावर हाउस की तरफ से एक व्यक्ति मोटर साइकल से आता हुआ दिखाई दिया जब पुलिस को देह कर वा भागने लगा पुलिस को जब संदेह हुआ तो उसने उस संदिक व्यक्ति का पीछा किया वह संदिक दिवेट मोटर साइकल से था, अकेला था, आगे जाकर वह गिर पड़ा, गिरते ही उसने पुलिस पार्टी पर जान से मारने की नियत से फैरिंग कर दिया, जबाब में पुलिस पार्टी के द्वारा भी फैर किया गया, एक गोली उसके पैर में लगी, पुलिस पार्टी के द्वारा जब उसके पास जाकर उसका नाम पता पूछा गया, तो उसका नाम रभी कुमार कोरी, पुतर राम सजीवन कोरी, जो नौरंगा खाटनमपूर का रहने वाला है, कल्यानपूर के पनकी निहें लगलेक महिला कर्शब बिला, सुबा 6 बजे से पढ़ा है महिला कर्शब लेकिन कोई भी पुलिस कर्मी अब तक नहीं पहुचा, और इस तरह लावारिश लाश के साथ पुलिस कर रही है सोतेला व्यवहार घटना कल्यानपूर के लोहे की पुलिया के पास की जहाँ एक बार फिर मानफता के शर्मिसार होने का मामला सामने आया कल्यानपूर के पन की नहर में विला है ये महिला कर्शब सुबाद 6 बजे से पड़ा है महिला कर्शब पुलिस को सूचना देने के घंटों बात भी पुलिस अब तक वानी पहुचिए और इस खबर को रधीक चानकारी देने के हमारी संबाद अता निल से नहीं हमारे साथ जुड़ चुके हैं क्या कुछ है ये वामना बताएंगे निल बेलकुल आपको बता दू बेच फरम नाथ बटना एक वामनी को देखने को मिली है लावारी बादी के साथ ने वहार यहां पर किया गया यहां पर सुभाद 6 बजे से बॉड़ी एक बैकर आई थी जिसी फुचना राजिरों ने पुलिस तो दी थी लेकिन सुभाद 6 बजे के 6 बजे से लड़गों फाले 3 बज गया और आप बॉड़ी को निकालने का प्रयाज किया जा रहा है यह अपने आपने बहुत बड़ी मानावता को उफर मुस्पार करदने वाली गटना है कि बॉड़ी सुभाद 6 बजे से लेकि अभी तक पाली से बहार नहीं निकाला गया है यानि कि सुभा से लेकि अभी तक कि ये शब नहर में ही पड़ा हुआ है वज़ा क्या बता ही फुलिस ने इतनी दे ली जिजिए वज़ा ड़ी आप पूति की जारी इस वामले पर बहुत बहुत बबर शुक्री अब्लेट करने को रहे है इस ख़बर पर हमें बड़ी ख़बरे कानपुर से आपको बता रहे हैं जो हमाना तक के शर्म सार करने वाला मामला सामने आया बता दे कि कर्यार पुर्गेपन की नहर में एक महिला कर्षव पिला सुबा 6 बजे से महिला कर्षव वहां पर पड़ा रहा जिस पर घंटों सूचना के बाद भी पुलिस वहां पर नहीं पहुची 3.30 बचे वो पहुची जिसके बाद अब इस मामले पर लीप पूटी कर्टी नजर आई पुलिस बड़ी ख़बर है कानपुर से जो कि आपको उता रहे हैं जहां माना तो गव شर्म साँच करने वाला वाम्रा सामने आया है आप को बता दे कि कल्यानपुर के पनकी नहर में महिला का शब मिला था सुबा छे बजे से पड़ी रहे हैं महिला महिला का शब लेकिन कोई भी पुलिस करनी सुबा से वहां सब नहीं पहुचा बताने के लावारे शिशव के साथ इस तरह का पुलिस का ये 113 वियवहार सामने आया घटना कल्यानपुर के लोहे की पुलिया के पास की है जहाँ पर पनकी नहर में मिला एक महिला कर्शव बताया जा रहा है कि सुबा 6 बजे से महिला कर्शव नहर में पढ़ा रहा सूचना के घंटों बाद भी मौके पर नहीं पहुँची पुलिस पनकी नहर में महिला का ये श्रव उत्राता मिला था जिसमें सूचना के घंटों बाद भी मौके पर नहीं पहुँची थी पुलिस बढ़ते अगली खबर की ओर बंगाल की टाइगर के नाम सिम्मर शिहूर सौरब गांगुली का जन्मितिन है जिन्हों ने भारती क्रिकेट को नई पहचान दिलाई गांगुली का जन्म आठ जुलाई 1972 में कोलकाता में हुआ था सौरब गांगुली अपने करियर के शुरुवात 1996 में की थी और उस दौरान उन्होंने लॉट्स में खेले गए मैच में सैंचुरी मारी थी गांगुली दाए हाथ के बलेबास थे लेकिन बाद में वो बाए हाथ के बलेबास बनके भारत की ओर से विश्वकप में सबसे बड़ा स्कोर 183 रनों के साथ सौरब गांगुली के नाम ही है उन्होंने अपने अंतरास्ट्री करियर में साल 2007 में पाकिस्तान के खिलाब 12 श्रतक बनाया था इस मैच में उन्होंने 249 रनों की पारी खेली थी 1983 के बाद पहली बार भारती क्रिकेट टीम साल 2003 में गांगुली की कप्तानी में विश्वकप के फाइनल में पहुची थी गांगुली ने अपना आखरी टेस मैच 2008 में खेला था और फिलहाल वो क्रिकेट असोसियेशन और पंगाल के अध्यक्ष है एक बहतरीन बल्ले बास होने के साथ साथ गांगुली कमाल की कप्तान भी थे कानपुदी हाथ में रसूल अबाद तैसील के गांग भौतरी अभी भी मूलपूत आवर्शक्तियाओं को तरस रहा है जहां गांग में पानी के साथ बिश्ली की समस्या थी इस खबर को जेमडी नियूस ने प्रमुकता से दिखाया था इस खबर को दिखाने के बाद अधिकारियों ने मामले को संक्यान में लिया जिले के मोख्य विकास अधिकारी जोगिंदर सिंग ने गाउ में दो दिन में विजली पहुचाने की बात कही थी जिसके बाद गाउ में विजली पहुचाने का काम शुरू हो गया जहां कंबों में तार्खी सिये गए, घरों में कनेक्शन हो रहे हैं, मीटर लगने शुरू हो गए हैं और गाउं में विजली आने से लोग काफी खुश नजर आ रहे हैं वहीं गाउं के लोगों ने विजली के मुद्दे को उठाने और उनकी समस्या को दूर करने के लिए जेमडी नियूज को धनेवाद कहा हमारे गाउं बिजली पहले से नहीं थी अभी आप लोगों ने टीवी चैनल चालू कि उससे हमारी कुछ शुदा बढ़ रही है गाउं में क्या बिजली का कारा शुरू हो गया हाँ चालू है मीटर भी लग रहे सब समस्या हल हो रही दीरे दीरे तो क्या कहना चाहेंगे आप लोगों के लिए अच्छा सोच रहे हैं कि आप लोगों ने आकर हमारी गाउं में फुरी इज़त बढ़ाई है और यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए चलता शुरू के स्त्रियों के सौन्दर एवं स्वास्त के लिए टेक्नो फार्म का शीकेर सिराप स्त्रियों के मुश्किल दिनों का साथी शीकेर सिराप स्त्रियों के सौन्दर एवं स्वास्त के लिए टेक्नो फार्म का शीकेर सिराप स्त्रियों के मुश्किल दिनों का साथी शीकेर सिराप रोशनी का कारवाँ इस तरह से हो रवाँ हर गड़ी हर एक पर नूर से धुलता रहे कारवाँ चलता रहे शौके आ गही को हो भुस्तों की आरजू रा गुजर पर हर कदम इल्म से मामूर हो हर रंधेरा दूर हो रोशनी का कारवाँ इस तरह से हो रवाँ हर गड़ी हर एक पर नूर से धुलता रहे कारवाँ चलता रहे हर रंधेरा दूर हो मेहनत और लगन की रीत दुनिया को हम दिखाएंगे चूलेंगे आसमा को हम तारे भी दोड़ लाएंगे हम इल्म के दिये जलाएंगे ला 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 मेहमान नवासी का शाही अंदास खिद्मत रेस्टोरेंट, कवर्थ और ओपेन एर का खुश्णमा माहौल फुली एर कंडिशन बेहतरीज सर्वेस इंडियन, मुगलाई, चाइनीज और कॉंटिनेंटल फूट प्रपेर्ट बाई वेल ट्रेंड शेफ आपकी खिद्मत के लिए हमीशा तैयार खिद्मत रेस्टोरेंट, ग्रांगीत होटेल्स, दिमॉल, कानपुर मनरंजन ही मनरंजन, मात्र 176 रुपे में जी आ, 10 नेटवर्क्स लाया है अपने उप्भोगताओं के लिए एक नया प्लांग जिसमें आपको मिलेंगे 136 चैनल वो भी मात्र 176 रुपे प्रतिमा में उसमें आप देख सकेंगे 100 फ्री टू एर चैनल्स और 36 पे चैनल्स जैसे आस तक जूम, CNBC आवाज, मुवीज ओकें, सोनी मिक्स, स्टार स्पोर्ट फर्स्ट, स्टार उस्टो मुवीज, जी सलाम और भी बहुत से पे चैनल्स तो देर किस बात की? ब्रेक के बाद आपका स्वागत और इसी बीच बड़ी ख़बर फर्खबास से फर्खबास ये बड़ी ख़बर आपको बता दे जहां तीन यूबकों ने किया नावालिक के साथ दुश्कर मां के पास जो रही थी ये नावालिक बच्ची जहां तीन यूबकों ने नावालिक से किया दुश्कर तीन युवकों ने नाबालिक के साथ खेट में किया दुशकर्म, नाबालिक ने घटना की जानकारी परीजनों को दी आपको उठादे के मुकदमा दर्स कराने पर आरोपियों ने परीजनों को जान से मारने की धमकी दी है कोत्वाली कायम गंच के राइपुर का ये मामला जहां तीन युवकों ने नाबालिक से किया दुशकर्म अधिवक्ता परम मिश्रा ने ट्वीटर पर दर्स कराई शिकायत पुलिस जब की मामली को दवाने में लगी पुलिस नहीं कर रही है आरोपियों पर कारवाई बते अगली ख़बर की और कानपुरते हाँ में वन महुस्व के आखरी दिन में था ब्लॉक के टिकरी gawk में कारिक्रम का ये जिन किया गया इस कारिक्र में वन्वे भाग और S.T.O. रेंजर और वन्दरों का टिक्री गाउं पहुंचे जहां परियावरण मेत्र आकांशा सिंग ने ग्रामीडो और वन्वे भाग की टीम ने 40 पौधे लगाए और लोगों से परियावरण बचाने का संदेश दिया आकांशा सिंग परियावरण में विशेश रुची की वज़ा से नेपाल के राजे पाल द्वारा परियावरण योधा पुरसकार से नवाजी जा चुकी है करनोच के इंदरगर थानाक शेत्र के पट्टी गाउं की रहने वाले एक महला नहर किनारे शौच के लिए गई थी तब महला का पैर फिसल गया जिससे वो नहर के तेज बहाओ में बह गई जहां मौके पर मौझूद क्रामीडों ने महला को बचाया और उससे अस्पताल में भरती कराया जहां हाला ठीक होने के बाद उसे घर भेज दिया क्या हम आपको बता दें कि महला पट्टी गाउने वासी सुशीला देवी बताई चाह रही है राजधा निवार गेस्ते सब्सी मंडी में भगवान जगनाची की छटी का आयोजन किया क्या और जिसमें समिती के लोगों ने भगवान जगनाची की आरती कर उन्हें भोग भी लगाया जिसके बाद भंडारे का प्रसाथ चखा आपको बता दें कि रविवार को भगवान जगनाची की छटी का कारिक्रम बड़े ही धूम थाम से मनाया किया कारिक्रम के विश्य में जानकारी देते हुए समिती के अध्यक्ष्य विरेंद्र शुक्ला ने बताया के सनातन धर्म के अनुसार जगनाच्पूरी में आज ही के दिन भगवान अपने मूल निवास पर लाए कए थे करनाच्पूरी में अध्यक्ष्य विरे बताया के अध्यक्ष्य जग क्वाने और इसी बीच बड़ी ख़बर ललकपूर से ललकपूर से बड़ी ख़बर आपको बता दे जहां अचानक आए आंधी तूफान और तेज बारिश का अपके हर दिखा अचानक आए आंधी तूफान और तेज बारिश के चलते गाउं में मची तबाही हुआ भारी नुकसान गाउं की कई खरों में आई धरारें और कई पेड़ धराशाही हो गए लवित पूर्था नक्षेत्र के जहर कौन गाउं का ये मामला जहां अचानक आए आंधी तूफान और तेज बारिश के चलते गाउं में मची तबाही तेज आंधी और तूफान के चलते कई खरों में आई धरारें इसके साथ ही कई पेड़ भी धराशाही हो गए और इसी के साथ Flawless Bulletin में इतना ही आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं GMD News के साथ और विजिट करें हमारी वेबसाइट GMDTVIndia.com को नमस्कार ग्रांट कीथ होटेल्स